हुआ हलो प्रेंस आज मैं आपको बताँगा पाइव मेट्रा का इलाज तो इसके लिए आपको किस तरह का इलाज करना चाहिए रही बात एड़ी आपको बताऊं को जिस तरह से बच्चेदाने और गरवासी मेडी मौदा रही है या इनफेक्शन हो जगाए बच्चेदाने मे तो इसके लिए complete treatment बताऊंगा जिससे कि आप अपने गाये को जिस प्रकार से बार-बार heat में आ रही है और heat में आने के बाद में आपने कई बरूस की यह करवा लेते हैं यह natural लेदी करवा लेते हैं तो उसमें आपके पसूं को भोज़़ा दिकत हो जाती है जिसकी जैसे आप आपका पसूं बार-बार repeat हो गई आप चाहिए उसकी कितनी यह करवा ले यह natural करवा ले तो उसी इस्तती के दोरान आपको कौन से ऐसी दवाओं का प्रियोग करना चाहिए जिससे कि आपकी गाय प्रिवेंट हो जाए या conceive हो जाए पूरी डिटेल से वीडियो लंबी होगी साथ वीडियो दी जाती है रही बात पाइव मेटरा की केस अब देखने को मिल रहे हैं और मेरे पास बहुत इस तरह कमेंस भी आते हैं हर तरह की वीडियो आपकी लिए चैनल पर लेकर क्या तो लेटेस जिस तरह की फिल्ड में केस देखने को मिलते हैं उसी के अंदूप आ सब्सक्राइब देखा होगा कि आपके परशम में घरबाशे में आ रीक जो डिसाज आ रहा है मटमेला आ या एकदम जिसके अंदर आपको लग रहा है कि कुछ से मवा टाइप यह भार पहेंक रहा है तो यह देख लेना चाहिए कि उस इस्तति में कभी भी आप अपनी गाई क या नेचुरल दोनु कभी भी नहीं करना चाहिए वहां पर आपके पास यह नजदिक प्रसु चिक्षक मिले तो उसकी सला जरूर ले लेनी चाहिए रही बात यह पायोमेटरा बनता क्यों है यह तब बनता है जब यह आपके प्रसु में जिस प्रकार से जिसे हम खैते हैं कि म मेला डालती है उसका कुछ भाग रहते हैं प्रकार से यह वेरे इंदर बारे अंदर तो कि लेता है कि बदे ठेहरने पाता है रही बात कईबर एदि आपके पशूं में इनफेक्शन वैसे भी हो जाता है एनवारिमेंटल भी इनफेक्शन आपके पशूं में बच्चे दानी में हो सकता है या जो मैंने बता है कि उसकी वज़र से जेयर में कुस भाग रजाए मेला एदी प्रोपर ने तो इनके बचाव के लिए है कि जब भी आप अपने परसु के यह आपका परसु डाल भी देता है आसानी से डाल देता है सवस्त है किसी भी तरह की कोई दिकत नहीं है तो भी आपको कुछ दवा देनी चाहिए यह आपके परसु में हाथ से यह वेटिनेरियन डोक्टर से यह निकलवाते हैं तो उसके बाद में भी आपको दवा देनी चाहिए तो उसके तोर पर मैं आपको बता रहा हूं जिस प्रकार चाहिए एगजापार आती है हायरवेट की यह आप अपने परसु को दे सकते हैं 100 ml सुबह और 100 ml सियाम को यह आपका परसु आसानी से जेर भी डा निकाते हैं कोई सी भी यह अच्छी कंपनी का ब्रांड का वर देना चाहिए 100 ml सुबह 100 ml से हम लगातार पांच दिन आप दें ताकि उसकी अच्छी तरह से वेजाइनल ड्रेसिंग हो जाए और फिर यह आपके पसु में इस तरह की दिकत देखने को मिलती है तो आपके पास तो उसके दोरा आप उसकी वेजाइनल ड्रेसिंग करवा लेनी चाहिए वेजाइनल ड्रेसिंग में उसमें कुछ दवा उसकी बच्चेदानी में घरबासे में छोडी जाती है कैसे छोडी जाती है उसके बारे मेरे एक लाइव वीडियो बनाया है कि इस तरह से छोडी जात तो यह दुवा चोड़ सकते हैं जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूं जिस तरह से एकरस के आती है यूट्रिप्लेक्स आयू बहुत अच्छी दुवा है इसके तोर पर इस और भी है जिसके अंदर साल्ट है जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं लीव फ्लोकजाशीन है और 進ी इसको चुड़बा सकते हैं एल आपके पास जो अच्छे वेटिणेरियन अपर यह दोपर होist अब अच्छी गया हिते है कि अच्छी तरह से वेजाइनल कि जित्ली का सब दूर हो जाएगा यहीं एंटीबाइटिक तो आपको छोड़नी ही पड़ेगी घरभास्य में अब हर अलानक वेटिनेरियन के लानक 24 होती है कोई और अधर अच्छी एंटीबाइटिक आती है उस भी छोड़ सकते हैं या इसे जिसको और अधर एंटीबाइटिक मेरी ज सकतें 15 kg आपको एक साइड लगवा देनी आपके सांच को अधर नोर्मल है यह लगा देनी यह क्या करता है कि आपके परसू में लगाता है लोंग एक्टिव रहता है लंबे समय तक अस्र करता है किसी भी तरह के इन्फिक्शन को कंट्रोल करने का यह काम करता है तो आपको oxytetracyclin जो एंटीबाइटिक एले आती है उसका भी प्रियोग आप अपने प्रसु में वेज आयलें ड्रेसिंग कराते समें आप करवा सकते हैं यह जो नए वेटिनेरियन है देख रहे हैं आपके पास नजदिक प्रसुच कर सेका तो उससे भी करवा सकते हैं रही जो कोई भी है जिसके सेप्टी फोर सोडियम साल्ट का इंजेक्शन हो वह इंजेक्शन आप एक ग्राम परड़े के साफ से लगाता है तीन दिन तो आपको लगवाना है यह ज्यादा इदी दिक्केत है तो चार से पांच दिन भी इस इंजेक्शन का प्रियोग करवाया जा आपको क्या करना है कि जब एक हीट आए आपके पसू की यादि दूसरी बन जब आपका पसू कर रहा है तो आप नेचुरल भी आप उसकी करवा सकते हैं बहुत रहे साथ में ऑर बताना चाहता हूं कि आप आपने पसू को अच्छा मिंडरल मिक्सर पावडर दें अच्छा रही बात रिपीट होने के चांस ना कहें बराबर हों इस पैसे क्या होता है कि आपका फसू आसानीasac ठहर भी जाता है किसी भी तरह कि कोई भी दिकत आपके पस्व में रहती भी नहीं तो यह ट्रीट्मेंट आप अपने पस्व में करवा सकते हैं और भी आपके लिए लेटेस्ट है वीडियो चीए उनके बारे में आपको आने वाले समय में बता दूँगा इसमें बताऊंगा वह लंबी वीडियो बंजाई वीडियो जितना हो सकता है वेटेस्टों या फस्व पालक उनके साथ आप सेर कर दें इसी तरह सी वीडियो दिखते रहे हैं और ही बात एक और बताना चाहते हूं कि आप पूरा एदी वीडियो देखना चाहते हैं तो अपना जो नया चैनल अधर चोद जारा उस पर आप देख सकते हैं उसका लिक आपको डिसक्रिस्व दिया गाए कि कौन सी ऐसी दवा आती है वेटेनेरी के अंदर सभी तरह की दोवा दिखाई गई है तो वह जाकर की आप देखें पूरी डीटेल शे आपको लाइव देख सकते हैं कि इस तरह की झाल झाल